आपको डिपार्टमेंटल स्टोर बनाने के लिए क्या क्या करना है, सबसे पहले लोकेशन चेक करिए, उसके बाद फैसिलिटी, डेकोरेशन करना है आपने, प्रोसीजर, एम्प्लॉय अपॉइंट करना है आपने, ठीक है। इसके बाद एडवांटेजेस में मैंने देखा लार्ज स्केल पे बिजनेस होता है, यहाँ पे क्वालिटी फियर नहीं होता आपको कि आपके साथ चीटिंग होगा। बेनिफिट ऑफ स्पेशलाइजेशन, आपको जो प्रोडक्ट मिलेगा वो बेस्ट प्रोडक्ट यहाँ पे डिलीवर्ड किया जाएगा। इजी एडवर्टीजमेंट होता है, होम डिलीवरी आपका हो जाता है यहाँ पे। डिसएडवांटेज की बात करें तो डिसएडवांटेज जितने भी हमारे लार्ज स्केल है सब में कॉमन रहता है एक पॉइंट, तो ह्यूज कैपिटल, यानी जो कैपिटल है वो बहुत ज्यादा लगता है। क्या रहेगा हमारा कैपिटल बहुत ज्यादा होगा। Away from ordinary customer, ordinary क्योंकि ये हमारे कस्टमर एक तो होते हैं नॉर्मल जो बहुत डेली रूटीन पे यूज करते हैं, और एक होते हैं हमारे रिच, तो रिच तो वहां पे पहुंच जाएंगे, लेकिन जो ऑर्डिनरी कस्टमर है, जो मिडिल क्लास कस्टमर है या फिर पुअर क्लास कस्टमर है, वो यहाँ पे आ पाएगा नहीं आ पाएगा? नहीं आ पाएगा, क्योंकि जनरली सामान क्या है यहाँ पे महंगा है। तो ये क्या हो गया हमारा एक डिसएडवांटेज। डिसएडवांटेज में क्या है, अवे मतलब दूर रख रह जाते हैं फ्रॉम अ ऑर्डिनरी कस्टमर, ये ऑर्डिनरी कस्टमर को कैच नहीं कर पाते। थर्ड पॉइंट, कॉस्टली गुड्स, सामान महंगा मिलेगा, ब्रांड का सामान लोगे तो महंगा मिलेगा ही मिलेगा आपको। लैक ऑफ पर्सनल अटेंशन, आप पर्सनल अटेंशन नहीं कर सकते, वो पर्सन आएंगे अपने हिसाब से सामान लिया, पेमेंट किया, चला गए। अब ना तो दुकानदार उस कस्टमर को दोबारा याद रखेगा, ना तो कोई याद रखने वाला है, ठीक है। लैक ऑफ पर्सनल अटेंशन, तो ये सब में डिसएडवांटेज है जितने भी हमारे हैं ना, चाहे मॉल में चले जाओ, मॉल में तो चलो एक बार को आपका अटेंशन होता है, लेकिन चाहे सुपर बाजार चले जाओ, चाहे चेन स्टोर चले जाओ, चाहे आपका मेल ऑर्डर में चले जाओ, तो उससे पर्सनल अटेंशन कम ही होता है उसमें, तो सब में लग जाएगा ये point. Lack of credit facility, हर किसी में ये पॉइंट लगेगा, उधार नहीं दिया जाएगा वहां पे, आपके पास नगद है, आपको फैसिलिटी दिया जाएगा, क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करिए, डेबिट कार्ड से करिए, पेटीएम करिए, फोन पे करिए, लेकिन उधार, तो ये वाला जो पॉइंट है लैक ऑफ क्रेडिट फैसिलिटी किसमें लगेगा, सब में लगा देंगे हम। सबसे पहले देखो डिसएडवांटेज ह्यूज कैपिटल हर किसी में लग जाएगा, लैक ऑफ क्रेडिट फैसिलिटी हर किसी में लग जाएगा, इसके बाद पर्सनल अटेंशन ये भी हर किसी में लग जाएगा, इंक्रीज इन ऑपरेटिंग एक्सपेंस ये भी हर किसी में लग जाएगा। ऑपरेटिंग एक्सपेंस का मतलब क्या होता है, जैसे बड़ा स्टोर है, अगर मैं एक छोटी दुकान खोलूं तो मैं अकेला हूं और मैं ही सारा सामान देख रहा हूं, खर्चा है ही नहीं हमारा कुछ। लेकिन बड़े स्टोर पे करेंगे तो एम्प्लॉय गार्ड अलग है, तीन गार्ड, एंट्री के टाइम पे अलग गार्ड, एग्जिट के टाइम पे अलग गार्ड, अब बिलिंग के पे बहुत सारे लाइन में लगा हुआ है, इंटरनेट का खर्चा, तो वहां पे ऑपरेटिंग खर्चे का मतलब उसको चलाने में बहुत ज्यादा खर्चा हो जाता है। जहां पे डिपार्टमेंटल स्टोर ओपन किया उसका किराया बहुत ज्यादा होगा, तो एक ये है हमारा जो कि सब में लग जाएगा।
तो देखो डिसएडवांटेज जब आप याद करोगे तो वहाँ पे आपका और एडवांटेज सब में लगभग लगभग कॉमन है, एक का याद करना है आपको अच्छे से और आप बाकी का तो बना के लिख सकते हो। तो सबसे पहले डिसएडवांटेज में ह्यूज कैपिटल तीनों में लग जाएगा, लैक ऑफ पर्सनल अटेंशन तीनों में लग जाएगा, क्रेडिट फैसिलिटी नहीं दिया जा सकता तीनों में लग जाएगा आपका, जितने पाँच है पाँच के पाँच पॉइंट में लगा देंगे, और इंक्रीज ऑपरेटिंग एक्सपेंस, ये चार पॉइंट तो आपका हर किसी में लग जाएगा, ठीक है। तो हमने अभी देखा डिपार्टमेंटल स्टोर, डिपार्टमेंटल स्टोर के क्या देखें फीचर, उसको किस तरीके से आप स्टेब्लिश कर सकते हो, और इसके बाद क्या देखा हमने एडवांटेज और क्या देखा डिसएडवांटेज। डिसएडवांटेज के चार पॉइंट तो आपको याद ही रखने हैं कॉमन। पहला पॉइंट क्या याद रखना है, ह्यूज कैपिटल सब में लगना है, उसके बाद क्रेडिट फैसिलिटी नहीं दिया जाता, ऑपरेटिंग कॉस्ट ज्यादा होता है, पर्सनल आपका पर्सनली कस्टमर से इंटरेक्ट नहीं हो पाते वो, ठीक है। चलिए अब अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं हम। अगला पॉइंट है हमारा सुपर बाजार मार्केट। सुपर बाजार क्या होता है, ये देखो बेसिकली सुपर बाजार मार्केट के अंदर कि यहाँ पे खाने पीने की चीजें बेची जाती है ज्यादा से ज्यादा, जिसको हम ग्रोसरी आइटम बोलते हैं। ग्रोसरी आइटम का मतलब होता है जैसे कि आपका हो गया दाल, चावल, चीनी, आटा या ऑयल हो गया, साबुन हो गया, ये सारी चीजें क्या है हमारे ग्रोसरी आइटम है। इसको एफएमसीजी भी बोलते हैं, फास्ट मूविंग कंज्यूमेबल आइटम भी बोलते हैं। तो सुपर बाजार में ये होता है, दोनों में बेसिकली फर्क यही है। यहाँ पे तो आपको कपड़े वगैरह भी मिल जाएँगे, लेकिन यहाँ पे सिर्फ क्या होगा आपका मेनली खाने पीने की सामान ज्यादा से ज्यादा होगा। जैसे मैं एग्जांपल लूँ रिलायंस फ्रेश, जैसे मैं एग्जांपल लूँ बिग बाजार, और एक और एग्जांपल लूँ मैं जैसे कि लॉर्ड्स। तो यहाँ पे बहुत सारे ऐसे हैं, नहीं वी मार्ट आपका अलग है, वी मार्ट में आपके खाने पीने का सामान ज्यादा नहीं, प्रायोरिटी कपड़ों का होता है वहाँ पे जाओगे तो। लेकिन यहाँ पे रिलायंस फ्रेश में जाओगे आप तो कपड़े का मतलब नहीं होता वहाँ पे, वहाँ पे मेनली होता है खाने पीने की चीज। बिग बाजार में जाओगे तो खाने पीने की चीजें होती है ज्यादातर वहाँ पे। तो सुपर बाजार या सुपर मार्केट ये बेसिकली टारगेट करते हैं मिडिल क्लास और पुअर क्लास को, ये सामान सस्ते में प्रोवाइड करते हैं। ये यूएसए में आया था, तो यूएसए में जब रिसेशन आया था तो उस टाइम पे वहाँ पे सुपर बाजार ओपन किया गया, और जहाँ से ये स्ट्रेटेजी चला वहाँ पे जो, अ, जिनके पास पैसे नहीं थे उनको सस्ते में सामान प्रोवाइड किया गया जिनके पास कम पैसे था। यहाँ पे ज्यादातर आपको ना ऑफर्स मिलेंगे बहुत ज्यादा। ऑफर्स कैसे मिलेगा, दो के साथ एक फ्री, या फिर वहाँ पे आपको जाओगे तो अगर आप बल्क में क्वांटिटी लोगे तो आपको वहाँ पे भी अच्छा डिस्काउंट मिलेगा। तो नॉर्मली आप बिग बाजार जाओ, रिलायंस फ्रेश जाओ, तो जो यहाँ पे दुकान है, अगर यहाँ पे सौ रुपए का कोई एमआरपी वाला सामान है यहाँ पे तो आपको ज्यादा से ज्यादा निन्यानवे दे देगा या चार पांच, और यहाँ पे बीस परसेंट तक छूट दे देंगे आपको। मैं जैसे कि फॉर एग्जांपल लूँ, आप कोई भी ले लो, जैसे कि मान लेते हैं मस्टर्ड ऑयल मान लेते हैं, मैं अपना खुद का एक्सपीरियंस बताऊं, मस्टर्ड ऑयल मैं यहाँ पे लेने गया तो यहाँ पे बताया कि भाई आपको मिलेगा, जो एमआरपी था उससे दस रुपए कम दे रहा था वो। अगर एमआरपी साढ़े छह सौ है तो वो बोल रहा था छह सौ चालीस का मिलेगा नॉर्मल यहाँ पे। यही मैं रिलायंस के अंदर गया तो उन्होंने कहा कि पाँच सौ निन्यानवे का मिलेगा, यानी छह सौ रुपए का। तो इनका मेन क्या होता है, बहुत ह्यूज क्वांटिटी में जब ये सामान खरीदते हैं और खाने पीने का सामान और कस्टमर को बेचते हैं तो वो क्या पड़ता है, उसको सस्ता पड़ जाता है नॉर्मली, ठीक है। तो इसके क्या आपके देखते हैं, सबसे पहले इसके फीचर क्या है, आपका डेली यूजेस वाले सामान मिलेंगे। देखो आपके फूड आइटम डेली यूजेस के होते हैं, ऑयल डेली यूज के आइटम होता है आपका, तो यहाँ पे डेली यूजेस का। द प्रिंसिपल सेल्फ सर्विस, यहाँ ट्रॉली होगा, ट्रॉली लेके इधर उधर घूमते रहो, सेल्फ सर्विस आप जो भी अच्छा लगे डालते रहो और बिलिंग करा लो। तो यहाँ पे सेल्फ सर्विस पे डिपेंड करता है यहाँ। इसके बाद क्या है, लो प्राइस, सॉरी इसके बाद क्या है, these are mainly found in big city, लेकिन ये बड़े सिटी में ही होगा। जैसे कि वो वाला बिग सिटी था आपका फीचर, यहाँ भी क्या है बिग सिटी में होगा। जैसे कि आप अगर रूरल एरिया में जाओगे तो वहाँ बिग बाजार वगैरह ये सब नहीं मिलता है यहाँ, लेकिन दिल्ली में तो बहुत जगह मिल जाएगा आपको, ठीक है, बिग सिटी में। लो प्राइस, जैसे मैंने बताया यहाँ सामान क्या मिलता है, सस्ता मिलता है, ठीक है ना। इसके बाद क्या होता है, sales are in cash, cash में बेचा जाता है। एक ये इसका डिसएडवांटेज भी है, और एडवांटेज किसके लिए है, सेल्स आर इन कैश, इसलिए एडवांटेज है क्योंकि कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से पैसा डूबेगा नहीं। अगर मैं सामान को नगद बेचूंगा तो क्या मेरा बैड डेट्स होगा? नहीं होगा। तो कंपनी का लिए एडवांटेज है या नहीं है? है। तो सेल्स इन कैश कंपनी के लिए क्या होगा, एडवांटेज, क्योंकि यहाँ पे बैड डेट्स नहीं होगा, यहाँ पे बैड डेट्स नहीं होगा हमारा। फ्रीडम चूजिंग थिंग, आप फ्रीडमली आजादी है आपको, कोई प्रोडक्ट आप ले सकते हो, कोई जबरदस्ती नहीं है कि ये सामान ही आप परचेज करो। तो इसके बाद एडवांटेज की बात करते हैं। आपका high volume sale, high volume sale का मतलब यहाँ पे सेल बहुत ज्यादा होता है। सेल ज्यादा क्यों होता है, ये नॉर्मली सस्ता सामान देते हैं, और कई बार तो ये ऐसा करते हैं जी एक किलो नहीं मिलेगा, पांच किलो ही लेना पड़ेगा आपको। तो आप भी कैलकुलेट करोगे, एक किलो अगर सौ रुपए का है, पांच किलो तीन सौ का दे रहा है, तो दो सौ रुपये तो वैसे ही बचे, चलो ले लेते हैं। तो ये बल्क में बेचते हैं सामान तो बहुत। अभी देखो अभी आने वाला है आपका छब्बीस जनवरी, तो ये सब ऑफर निकालेंगे, तो एक एक दिन में ना करोड़ों करोड़ों रुपए की सेल्स कर देते हैं। ये एक, एक सिर्फ दुकान की मैं बात कर रहा हूँ, एक की, एक एक दिन में लाखों करोड़ों की सेल कर देते हैं। भीड़, कस्टमर बहुत सारे, तो मैं कई बार ऐसे ही चला गया छब्बीस जनवरी को बिग बाजार में, या फिर मैं कहीं रिलायंस फ्रेश में चले गया, सामान तो अंदर गया, बड़े अच्छे डिस्काउंट डिस्काउंट मिल रहे हैं, बहुत खुश हुआ वहां जाके, ट्रॉली में बहुत सारा सामान ले लिया, पता चला बाहर निकलने में दो घंटे लग गए, लाइन ही इतनी है बिलिंग के लिए।
बिलिंग के लिए, फिर चेकिंग के लिए। तो इस दिन बहुत हाई वैल्यू में क्या करते हैं, सेल करते हैं। It has a great facility of choice, यहाँ पे आपको सब कुछ मिल जाएगा। जैसे आप यहाँ दुकान में जाओगे तो एक ही वैरायटी रखेंगे वो, किसी चीज के खाने पीने के लिए लो। मान लेते हैं कि आप अगर कोल्ड ड्रिंक की बात करो तो आपको कोक मिला तो पेप्सी नहीं मिलेगा, पेप्सी मिला तो कोक नहीं मिलेगा, यहाँ सारे वैरायटी मिल जाएँगे आपको, ठीक है। तो बहुत सारे आपको वैरायटीज मिल जाएगा यहाँ पे। एक क्या है, लो प्राइस फीचर भी आ गया और एडवांटेज में भी डाल दिया मैंने। नॉर्मली यहाँ पे प्राइस क्या मिलेगा, कम मिलेगा आपको, ठीक है। No fear loss of capital, यानी फिर से एडवांटेज वही हो गया आपका, कैश सेल्स। यहाँ पे हमें कोई डर नहीं है कि मेरा पैसा डूबेगा, कौन सा, क्योंकि हम उधार बेचेंगे नहीं तो डूबेगा नहीं। तो एक तरीके से इसी को मैंने थोड़ा सा अलग टर्म्स में यूज करके लिख दिया, ठीक है। इसके बाद attention for lower and middle class of customer, higher class वाले कस्टमर को ये देख बोलते कि भाई वो थोड़ा बहुत सामान खाते हैं, ज्यादातर बाहर बाहर का ही खाते हैं। तो इनका मेन काम था कि मिडल और लोअर क्लास, और डिपार्टमेंटल का मेन था आपका हायर क्लास, ठीक है। तो यहाँ पे इसके क्या हो गया एडवांटेज, फीचर और एडवांटेज अगर मैं काउंट करूँ तो काफी सारे मिलते जुलते हैं। देखो डेली गुड्स थिंग्स के बाद हाई वॉल्यूम सेल्स, इसके बाद प्राइस, सेल्फ सर्विस, द ये भी डाल सकते हो आप एडवांटेज। जो फीचर है ना वो एडवांटेज में, एक तो ये मैंने डाल दिया, देखो मैं टिक मार देता हूँ, सेम लिख दिया। एक मैं no fear of capital same लिख दिया। एक और डाल सकते हैं, ये देखो फैसिलिटी ऑफ चॉइस और फ्रीडम टू चॉइस, देखो तीन पॉइंट तो वैसे ही आगे सेम आपके, और यही पॉइंट आपके डिपार्टमेंटल स्टोर में भी लग जाते हैं एडवांटेज और फीचर के अंदर। चलिए अब देखते हैं डिसएडवांटेजेस। डिसएडवांटेजेस का सबसे वही मैंने बोले याद रखना है। सबसे पहले capital, it required lot of capital, ठीक है। इसके बाद नो क्रेडिट फैसिलिटी, ये भी एक डिसएडवांटेज है। There are always fear of theft, ऐसे डिपार्टमेंटल स्टोर में ना चोरी के चांसेस ज्यादा होते हैं। पता है कैसे? क्योंकि आप सामान बहुत सारा ट्रॉली में ले जाते हैं, कोई जेब में डाल के निकल गया, पता नहीं चला, गार्ड थोड़ी ना चेक चेक कर पाएगा वहां पे। कुछ ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जिसमें उसने सिक्योरिटी लगाया है सेंसर के, सेंसर बच जाएगा पता चलेगा, लेकिन ट्रॉली में आपने बहुत सारा सामान भर लिया है तो वो जो वहां पे गार्ड होता है ना, वो चेक पता है कैसे करता है, बस आपको दिखावे के लिए चेक करता है। वो देख लेता है बुक में, हाँ ठीक है ठीक है, ऐसे वैसे करके, ताकि कस्टमर के मन में डर बना रहे और वो सामान ऐसे हेर फेर ना करे। लेकिन जिसके मन में है वो तो गार्ड खड़ा करो चाहे कोई भी खड़ा करो, वो तो लेके ही निकल लेगा भाई <laughs> ठीक है। तो वहां पे इस तरीके की दिक्कत होती है कि आपका यहाँ पे क्या होता है, there is always fear of theft, चोरी होने का खतरा बहुत ज्यादा होता है। Increase in operating expense, operating expense क्या हो जाता है हमारा, इंक्रीज हो जाता है। इंक्रीज हमारा क्या हो जाता है यहाँ पे, ऑपरेटिंग एक्सपेंस। तो देखो अगर मैं डिसएडवांटेज पे जाऊं तो डिसएडवांटेज के पॉइंट अगर मैं मिलाऊं यहाँ पे, तो सबसे पहले पॉइंट आपका मैं बताता हूं यहाँ पे, लैक ऑफ क्रेडिट फैसिलिटी। क्या यहाँ भी है लैक ऑफ क्रेडिट फैसिलिटी? ये रहा।
यूज कैपिटल और यूज कैपिटल, दो पॉइंट तो मिल ही गए। ऑपरेटिंग एक्सपेंस इंक्रीज होगा, ऑपरेटिंग एक्सपेंस यहाँ भी इंक्रीज होगा, तीन पॉइंट।